शादियों का सीजन चल रहा है और इसी बीच हिमाचल में एक नया स्कैम सामने आया है। इस स्कैम से आपको फोन की सारी जानकारी स्कैमर तक पहुँच सकती है। ऐसे में व्हाट्सएप पर अनजान नंबर से आने वाले शादी के आमंत्रण कार्ड को डाउनलोड ना करें। इससे आपके फोन की सिक्योरिटी खतरे में पड़ सकती है। टेक्नोलॉजी के दौर में लोग शादी का कार्ड भिजवाने के लिए दूर दूर जाने के बजाय व्हाट्सएप के जरिए ही आमंत्रण भेजने लगे हैं। इस स्कैम के लिए सबसे पहले आपको एक वेडिंग कार्ड का पीडीएफ आता है, जो देखने में बिल्कुल असली लगता है, लेकिन जैसे ही आप उस फाइल को डाउनलोड करेंगे तो आपके फोन में मेलवेयर आ जाएगा। इससे आपके फोन का पूरा एक्सेस साइबर क्रिमिनल को मिल जाएगा और आपकी डिवाइस हैक हो जाएगी। हिमाचल प्रदेश पुलिस के एएसपी नरवीर सिंह पिछले लंबे वक्त से साइबर क्राइम देख रहे हैं। उनका कहना है कि wedding invitation scammer mobile hack कर आपके फोन का इस्तेमाल किसी भी आपराधिक गतिविधि में कर सकते हैं। आपके फोन का पूरा कंट्रोल हैकर के हाथों में होगा। ऐसे में वो आपकी डिवाइस से किसी को भी मैसेज भेज सकते हैं। फोन में मेलवेयर एक्टिव होने के कारण वह आपका डाटा भी चुरा सकते हैं। उनके पास आपके फोन में मौजूद सभी ऐप्स और फोल्डर का एक्सेस भी होता है। स्कैमर इससे आपकी बिना जानकारी के आपका अकाउंट भी साफ कर सकते हैं। स्कैमर आपको व्हाट्सएप के माध्यम से एक शादी का कार्ड का पीडीएफ भेज रहे हैं, जिसे डाउनलोड करते ही आपका फोन हैक हो जाएगा।
देखिए, आजकल के डिजिटल एरा में सभी लोग एंड्रॉयड फ़ोन का इस्तेमाल कर रहे हैं, जो एक सॉफ्टवेयर बेस्ड सिस्टम से चलता है। और आज के जो स्कीमर्स है, साइबर क्रिमिनल्स है, वो आमजन को टारगेट करते हैं। उनके व्हाट्सएप नंबर पर कोई मैसेज भेज करके, व्हाट्सएप नंबर वो अपना सोशल मीडिया से प्रिक्योर करते हैं या कोई सरकारी डायरेक्टरी से प्रिक्योर करते हैं या पब्लिक डोमेन में जो भी आपका मोबाइल नंबर है, व्हाट्सएप नंबर है, उस पर पर वो जो है मैसेज भेजते हैं। तो जिस आमजन को ये चाहिए कि जब भी कोई मैसेज व्हाट्सएप पे आ रहा है या एसएमएस आ रहा है तो उसके पास उस मैसेज के साथ, चाहे वो वेडिंग कार्ड है, चाहे और कोई गवर्नमेंट का कोई प्लान है, नौकरी के लिए कोई प्रोजेक्ट है, जॉब इश्यूज़ पे कोई कोई जॉब के लिए कोई अपॉइंटमेंट के लिए कोई इस तरह का प्लान है सरकार का, इस तरह के कोई भी डॉक्यूमेंट अगर आपको व्हाट्सएप के माध्यम से आते हैं तो उसमें उसको प्रॉपर प्रोग्रामिंग के साथ जो है साइबर क्रिमिनल भेजते हैं। जैसे ही आप उसको खोलते हैं, उस पर क्लिक करते हैं, उस लिंक में जो है उन्होंने जो एक मलिशियस मालवेयर्स जो है आपके डिवाइस में चला जाता है। तो जैसे ही वो आपके डिवाइस में एंटर करता है, वो गुप्त तौर पे, सीक्रेट तौर पे जो है आपका जो उसका डिवाइस का पार्ट बन जाता है और उससे जो है, जो भी इंफॉर्मेशन आपके डिवाइस में है, चाहे आपका कॉन्टैक्ट से रिलेटेड है, चाहे आपकी जो भी डिटेल आपने सेव की हुई है, चाहे आपने अमेज़ोन से रिलेटेड है, ट्रांजैक्शंस की है, आ, किसी भी प्लेटफॉर्म पे आपने ट्रांजैक्शन की है, वो सारा लॉगिन डिटेल जो है साइबर क्रिमिनल जो है वो ले लेते हैं। तो जैसे ही वो the moment आपका जो डिवाइस जो है कॉम्प्रोमाइज़ हो जाता है, वो आज नहीं कल नहीं, मतलब वो टाइम किसी भी टाइम जो है वो उससे आपके जो डिवाइस से जो लॉगिन डिटेल को ले करके आपके खाते से ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। तो इसमें सबसे बड़ी ध्यान देने वाली बात यह है कि अपने फ़ोन को अपडेट रखें, अनवांटेड एप्लीकेशंस को डाउनलोड करके ना रखें और ज़रूरत बेस्ड जो आपके जो ऑथेंटिक चैनल से जो आपने एप्लीकेशन डाउनलोड की है उसे ही रखें और एंटीवायरस जो है अपने डिवाइस में रखें और हर ढंग से जो है आप अपने फ़ोन को अपडेटेड रखिए।
सर हिमाचल में ये स्कैम हो रहे हैं तो क्या लोग अवेयर नहीं हैं इसके बारे में?
देखिए, जो साइबर क्राइम है ये बाउंड्रीलेस ऑफेंस है और किसी भी देश के किसी भी कोने से या विदेशों से भी जो है लोग टारगेट होते हैं। तो इसके लिए ज़रूरी है कि डिजिटली हमें जो है अवेयर रहने की ज़रूरत है और ख़ास तौर से जो मेट्रोपॉलिटन सिटी में जो हमारे लोग नहीं रह रहे हैं, पहाड़ी क्षेत्रों में रह रहे हैं, साइबर अपडेट्स के की जो है जानकारी हर व्यक्ति को होनी चाहिए। साइबर ठगों की जो टैक्टिस है, प्रिवेलिंग टैक्टिस है, ये सारी चीज़ें जो है इस बारे का में लोगों को ज्ञान होना बहुत ज़रूरी है। मैं यही कहना चाहूँगा कि सोशल मीडिया या जो भी प्लेटफॉर्म आप इंटरनेट पे यूज़ कर रहे हैं, अलर्ट रहिए, सतर्क रहिए और जागरूक रहिए। बचाव और जागरूकता ही साइबर में बचाव है।
फेसबुक पर Pole Star Himachal का पेज लाइक करें और यूट्यूब पर हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।